विदेशों से बढ़ी कपास की मांग। दरअसल विश्व स्तर पर सप्लाई की कमी और बढ़ती हुई मांग के चलते कपास की कीमतों में तेजी देखने को मिल रही है। दरअसल चीन में अत्यधिक ठंड के मौसम ने फसल चक्र को बाधित कर दिया है, जबकि अमेरिका में रकबा कम होने से वैश्विक बाजार में कपास की कमी और बढ़ गई है। वहीं यूएसडीए की नवीनतम विश्व कृषि सप्लाई और मांग अनुसार अनुमान रिपोर्ट 2023-24 के अनुसार अमेरिका में कपास का स्टॉक कम हो गया है और निर्यात बढ़ गया है। इससे कपड़ा मिलों में चिंता बढ़ गई है। वहीं दक्षिण भारत मिल्स एसोसिएशन ने बढ़ती कीमतों के बावजूद घबराहट में खरीदारी न करने की सलाह दी है। हालाँकि जुलाई के बाद वैश्विक सप्लाई में सुधार होने की उम्मीद है, जिससे बाजार को कुछ राहत मिल सकती है। वहीं यूएसडीए की फरवरी रिपोर्ट में 2023-24 सीजन के लिए विश्व कपास उत्पादन में मामूली कमी आने का अनुमान लगाया गया है। साथ ही शुरुआती स्टॉक और उत्पादन कम होने के कारण विश्व स्तर पर कपास के अंतिम स्टॉक में भी कमी आने की उम्मीद है। दरअसल प्रतिस्पर्धी मूल्य निर्धारण और एशियाई खरीदारों, विशेष रूप से चीन, बांग्लादेश और वियतनाम की बढ़ती मांग के कारण भारत का कपास निर्यात फरवरी में बढ़ गया है, जो कि दो साल के उच्चतम स्तर पर पहुँच गया है। ऐसे में बाजार।